इसराइल हमास युद के बीच उत्री इसराइल हर घड़ी हवाई हमलों की आग में जल रहा है इस पूरे इलाके में हिजबुल्ला का खौफ इस कदर पसरा है कि जो बचे कुछे इसराइली सेटलर्स यहां बसे हैं वो भी अब पलायन करने को मजबूर है हिजबुल्ला अपने रॉकेट, ड्रोन और मिसाइल हमलों से उत्री इसराइल को हर पल दहला रहा है इसराइली सेना ने हिजबुल्ला को कई बार सीधे युद्ध की चेतावनी दी है लेकिन उसके बावजूद हिजबुल्ला टस से मस नहीं हुआ है बलकि वो उत्री बॉर्डर पर इसराइल की पकड़ को धीला करने के लिए और ज्यादा हवी हो चुका है और अब इसी कड़ी में हिजबुल्ला ने इसराइल पर एक बेहद ही भयाना खमला किया है दरसल हिजबुल्ला की ड्रोन फोर्स ने तबार्या लेक के उत्तर पस्चिम में अमाद बेस पर ड्रोन का एक जत्था फायर किया आईडियफ का ये सैन अड़ा लेबनान बॉर्डर से करीब साड़े अठारा किलो मीटर दूर है जहां से इसराइली सेना पीछे हटी है इसके अलावा ये बेस नॉर्दन कमांड की रिजर्व का हेड़कॉर्टर भी है साथ ही यहां पर आईडियफ की क्यानवी रिजर्व डिविजन का ठिकाना भी है बड़ी बात यह है कि हिजबुला का ये हमला कितना भीछन था इस बात की पुष्टी अब इसराइली मीडिया ने भी कर दी है इसराइली मीडिया के मुताबिक हिजबुला का एक ड्रोन तो इसराइल के कम से कम 20 किलोमीटर भीतर तक चला आया और 15 मिनट तक इसराइल के हवाईक शेतर में मन राता रहा यहां तक की इसराइल का एर डिफेंस सिस्टम भी इसे इंटरसेप्ट नहीं कर पाया हाला कि जब यह ड्रोन हमला कर रहा था उस वक्त हिजबुला ने नेवजीव में इसराइल की 282 वी आर्टिलरी ब्रिगेट की 411 वी बटालियन पर भी गोला बारू उत्फायर किया था आपको बता दें कि इस सैन्ने अड्डे पर आईडियफ की आर्टिलरी ब्रिगेट का कमांड हेड क्वाटर है साथ ही मौजूदा समय में यहां पर गोलानी ब्रिगेट भी तैनात है लेकिन हैरान करने वाली बात यह है कि हिजबुला ने एक साथ दो ऐसे सैन्ने अड्डो पर हमला किया है जिनके बीच की दूरी करीब 20 किलो मीटर है और इस हमले के अलावा भी हिजबुल्ला ने IDF के अल राम्था सैन ने अड़े पर हमला कर दिया हिजबुल्ला का कहना है कि उसने यहाँ पर IDF के जासू सी उपकर्णों को तबाह कर दिया है और इस हमले के ठीक बात हिजबुल्ला ने जलाल अलाम साइट पर एक आत्म घाती ड्रोन से हमला किया जिसका वीडियो फुटेज भी हिजबुल्ला ने जारी किया है लेकिन इन हमलों के बीच इस इलाके में रहने वाले इसराइलियों का सबसे ज्यादा बुरा हाल है यहां रहने वाले लाखो सेटलर्स हर घड़ी हिजबुल्ला के हमलों के खौफ में जी रहे है साल 2023 की एक रिपोर्ट के मताबिक उत्री इसराइल में करीब 15,30,000 लोग की आबादी रहती थी लेकिन युद शुरू होने के बाद करीब 2,00,000 लोग अपने घरों से विस्थापित हुए है इसको लेकर हिजबुल्ला के डिप्टी सेकेटरी जनरल शेख नईम कासीम ने भी इसराइल को बड़ी चितावनी दी है नोंने अपने बयान में कहा कि हर दिन हम सुनते हैं कि इसराइल विस्थापितों की घर वापसी के लिए अपने हमलों का दाइरा बढ़ाने की धमकी दे रहा है हम उन से कहते हैं कि अगर आप शरणार्थियों की संख्या बढ़ाना चाहते हैं तो आप युद्ध छेड़ सकते हैं हिजबुल्ला के साथ एक नया युद्ध विस्थापित लोगों को वापस लाने में मदद नहीं करेगा बलकि उनकी संख्या में जाफा करेगा हम इसराइल को एक कड़ा जवाब देंगे और हमारे खिलाफ युद्ध शुरू होने की स्थिती में युद्ध के मैदान को नहीं छोड़ेंगे और इस सब के बीच ये कहना बिलकुल भी गलत नहीं होगा कि हिजगुला इसराइल के आगे रती भर भी जुकने को तयार नहीं है बलकि वो लगातार इसराइल से कह रहा है कि अगर उसने युद्ध छेड़ा तो ये आग से खेलने के बराबर होगा झाल